Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूं Pragati. तो आज मैं आपके लिए फिर से एक sari draping का video लाई हूं, जिसमें कि मैं एक ही sari से तीन टाइप की sari draping आपको बताऊंगी। और इससे पहले भी मैंने अपने चैनल पर sari draping के कई video बनाए हैं, उनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं अगर आप वो video देखना चाहते हैं। तो चलिए आइए video को स्टार्ट कर लेते हैं।
ये जो पिक्चर्स आप अभी देख रहे हैं ये मेरे पुराने video के sari draping के पिक्चर्स हैं। इनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप ये video देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं और video के बीच बीच में भी ऊपर आई बटन में भी आप चेक कर सकते हैं।
तो style नंबर वन की sari draping को करने के लिए हम सबसे पहले पल्लू की प्लीट्स को बनाएंगे। अगर हम पल्लू की प्लीट्स पहले बना लेते हैं तो उसकी लेंथ को मेज़र करना इजी हो जाता है, पल्लू छोटा या बड़ा नहीं होता है, हम जितना रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। और सबसे पहले sari पहनने से पहले आपको सबसे पहले अपनी हील्स को पहन लेना है और पेटीकोट को साइड में अच्छे से टक कर लेना है। तो पल्लू की प्लीट्स को हम थोड़ा-थोड़ा करके एक साथ गैदर कर लेंगे और गैदर करने के बाद इसको हम अपने शोल्डर पर टक कर लेंगे। जब भी हम पल्लू की प्लीट्स बनाते हैं उसको एक साथ गैदर ना करें, उसको टू पार्ट में डिवाइड करके छोटा करके उसको गैदर करें, जिससे कि प्लेट एकदम जो हमारी प्लीट्स हैं वो एकदम फाइन बनेगी। और चलिए आगे मैं आपको बताती हूँ, हम ऊपर शोल्डर पर उसको सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे और नीचे बेली बटन के पास भी मैंने एक सेफ्टी पिन लगा लिया है, बट इसको हम बाद में निकाल लेंगे अगर अपने अकॉर्डिंग हम जब पल्लू को सेट करेंगे। उसके बाद वापस पीछे से हम एक राउंड घुमाते हुए सारी sari को एक तरफ ले आएंगे फ्रंट में।
फ्रंट में लाने के बाद जो sari का जो लास्ट वाला पार्ट है उसको हम मेज़र करेंगे। लास्ट वाले पार्ट को हम जो बॉर्डर वाला पार्ट है उसको छोड़ के वापस से एक राउंड घुमा लेंगे आगे, और एक राउंड घुमाने के बाद उसको हम उसको नापने के बाद उसको वहीं पर छोड़ देंगे और आगे का जो बचा हुआ पार्ट है उसकी प्लीट्स को हम बनाएंगे। जब हम लास्ट वाले पार्ट को मेज़र करेंगे तो हमें एक बात का ध्यान रखना है, जो हमारी नीचे बॉर्डर बनी हुई है वो स्टार्टिंग में फ्रंट में आए और बचे हुए पार्ट को हम फोल्ड कर लेंगे। तो हमें बॉर्डर बिल्कुल फ्रंट में लाना है, पूरा लास्ट में नीचे वाला एक्स्ट्रा पार्ट को हम बाद में फोल्ड कर लेंगे। तो अभी हम आगे को जो बचे हुए पार्ट है उसकी प्लीट्स बना लेंगे। यहाँ पर ये sari में मैंने थोड़ा पल्लू लंबा रखा है इसलिए प्लीट्स में थोड़ी कम प्लीट्स आएंगी, बट इसमें ज़्यादा प्लीट्स की ज़रूरत नहीं है, जितनी भी प्लीट्स आएंगी वो भी अंदर रहेंगी। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बेल्ट ली है और बेल्ट को पीछे टक कर लिया है और आगे जो ऊपर वाला प्लीट्स वाला पार्ट है उनको बाहर को रखा है। प्लीट्स को थोड़ा फिनिशिंग देने के बाद अब जो बचा हुआ वाला पार्ट है जो मैंने एक्स्ट्रा छोड़ा था लास्ट में, अब उसी को हम एक राउंड वापस घुमाएंगे और उसको फ्रंट में ले आएंगे। तो आगे का जो आपका look आएगा वो ऐसा लगेगा जैसे कि आपने sari को रैपरॉन style में पहना है और काफ़ी अच्छा look लगेगा। ये देखिए अब बिल्कुल नीट look आ गया है हमारा sari का। तो जहाँ पर ये बॉर्डर वाला डिज़ाइन ख़त्म हो रहा है उसके बाद बची हुई sari को हम फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद बैक साइड में टक कर लेंगे। और टक करने के बाद मैंने जो स्टार्टिंग में बेली बटन के पास जो पिन लगाया था उसको निकाल दिया है। अगर आप स्टार्टिंग का अपना जो टमी है उसको शो नहीं करना चाहते हैं तो ऊपर पल्लू को यहाँ पर फैलाकर इस तरीके से ले सकते हैं। तो अब जो आप देख रहे हैं वो इस sari का फाइनल look है। इस तरह का कुछ look आएगा। मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया ये वाला look. तो अगर आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये sari.
तो हम उसी सेम sari से अब style नंबर टू को क्रिएट करेंगे। और style नंबर टू को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर कोई भी आप नेट फैब्रिक की या ट्रांसपेरेंट फैब्रिक की sari लें तो अपने जो पेटीकोट का जो नाड़ा है उसको बेली बटन के पास उसको टक करेंगे, जिससे कि स्टार्टिंग के प्लेट्स वाले पार्ट में वो हाइड हो जाएगा। साइड से नेट वाली sari में आपका जो वो पार्ट है वो नहीं दिखेगा। और यहाँ पर मैंने sari का जो एक राउंड घुमाने वाला पार्ट है उसको कंप्लीट कर लिया है। कंप्लीट करने से पहले आपको क्या करना है, अपनी हील्स को पहनना है। जब भी, भी कोई भी sari आप पहनते हैं तो sari पहनने से पहले आपको हील्स पहननी है, ना कि sari पहनने के बाद, क्योंकि आप अगर बाद में ऐसा करेंगे तो आपकी sari काफ़ी ऊंची लगेगी, जो कि हील्स आपकी दिखाई देंगी। sari से आपकी हील्स है वो दिखनी नहीं चाहिए, तो काफ़ी अच्छा look आता है sari का। उसके बाद मैंने वापस से सबसे पहले पल्लू का मेज़रमेंट लिया है, क्योंकि यहाँ पर हम ओपन पल्लू की sari पहनेंगे तो ओपन पल्लू में आपका जब पल्लू मेज़र करेंगे तो पल्लू लगभग आपके नी के पास रहना चाहिए, क्योंकि ओपन पल्लू को जब हम ओपन करते हैं तो उसकी लेंथ बिल्कुल परफेक्ट आ जाती है। अगर हम नीचे तक उसका पल्लू वाला पार्ट रखेंगे तो ओपन करने के बाद वो पल्लू काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए इतना ही रखना है जितना मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए मैंने चेक किया है तो इतना हमारा जो पल्लू वाला पार्ट है ओपन होने के बाद आएगा, तो बस हम इसको इतना ही रखेंगे, बाद में इसको लास्ट में हम ओपन करेंगे। सो अभी हम सेंटर में जो प्लीट्स हैं अब उनको बनाएंगे। तो यहाँ पर जो प्लीट्स हैं उनको मैं काफ़ी जल्दी बना रही हूँ। अगर आप वो देखना चाहते हैं वो वीडियो जिसमें कि मैंने आपको प्लीट्स को कैसे बनाना है, मैंने दो तरह से प्लीट्स को बनाना बताया है और पल्लू की प्लीट्स को कैसे बनाते हैं, इसके वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। सारी प्लीट्स को अच्छे से गैदर करने के बाद यहाँ पर हम सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। यहाँ पर मैं आपको बाहर से सेफ्टी पिन लगा के दिखा रही हूँ, बट जब भी मैं बाहर sari पहन के जाती हूँ तो हमेशा अंदर से सेफ्टी पिन लगाती हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पर वीडियो बना रही हूँ इसलिए मैंने जस्ट बाहर से आपको सेफ्टी पिन लगा के दिखा दिया है। उसके बाद हम ओपन पल्लू को अच्छे से मैनेज कर लेंगे और शोल्डर के पास सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। आप चाहें तो अपने कमर के पार्ट के पास यहाँ पर भी एक सेफ्टी पिन लगा सकते हैं, अगर आप कैरी करना आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगता है ओपन पल्लू, बट मैं तो अच्छे से कैरी कर लेती हूँ इसलिए मैं सेफ्टी पिन का यूज़ नहीं करती हूँ। sari को कैरी करते समय आप जितने कम सेफ्टी पिन का यूज़ करेंगे आपकी sari उतनी ही अच्छी लगेगी, क्योंकि जितने ज़्यादा सेफ्टी पिन आप लगाएंगे आपकी sari उतनी ही जल्दी ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने पल्लू को अच्छे से सेट कर लिया है और अभी आप इसका फाइनल look देख रहे हैं।
तो style नंबर थ्री को क्रिएट करने के लिए मैंने सेम sari का यूज़ किया है और मैंने यहाँ पर पेटीकोट की जगह पर अपनी गोल्डन कलर की स्कर्ट का यूज़ किया है और पल्लू की प्लीट्स मैंने ऑलरेडी बना ली है। और उसके बाद हम sari का जो लास्ट वाला पार्ट है उसकी प्लीट्स बना लेंगे सारी। सारी प्लीट्स बनाने के बाद उसको हम एक राउंड घुमाते हुए जो अपने बैक साइड में है उसको टक कर लेंगे। तो बस मैंने यहाँ पर एक चेंजेस किए हैं। मैंने यहाँ पर पेटीकोट की जगह पर अपनी गोल्डन कलर की स्कर्ट का यूज़ किया है। ये मेरी कुर्ती के साथ की एक स्कर्ट है। तो बैक साइड में टक करने के बाद हम इसे यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे, जिससे कि हमारा जो बैक वाला पार्ट है वो निकले नहीं। उसके बाद जो हमारा फ्रंट में जितना भी फैब्रिक बचा है sari वाला, उसको एक साथ गैदर करते हुए हम प्लीट्स बना लेंगे और प्लीट्स बनाने के बाद उसको हम बेली बटन के पास टक कर लेंगे। जैसे हम नॉर्मल sari ड्रेप करते हैं, ये sari look वैसा ही लगेगा बिल्कुल, बट आपने यहाँ पर पेटीकोट की जगह पर स्कर्ट wear की है और पीछे से जो इसका look है काफ़ी अच्छा आएगा और स्टार्टिंग का जो प्लीट्स वाला look है काफ़ी फ्लेयरी look आता है, क्योंकि हमने नीचे स्कर्ट का यूज़ किया है तो उसमें काफ़ी घेर है। और अगर आपके पास काफ़ी heavy एम्ब्रॉयडरी वाला लहंगा है तो इस look को आप उसके साथ भी क्रिएट कर सकते हैं। उसमें आप प्लेन sari का यूज़ करेंगे तो वो look भी काफ़ी अच्छा लगेगा, क्योंकि आपका प्लेन sari में अगर प्लेन sari होगी और ट्रांसपेरेंट sari होगी तो और भी अच्छा look आएगा, क्योंकि प्लेन sari से आपका जो एम्ब्रॉयडरी वाला लहंगा है वो नीचे से दिखेगा तो वो काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में। अपने आगे आने वाले video में मैं अपने एक एम्ब्रॉयडरी वाले लहंगे के साथ आपको ये look ज़रूर क्रिएट करके दिखाऊंगा। तो इस sari draping को एक नीट और फाइनल look देने के लिए मैंने यहाँ पर एक waist बेल्ट का यूज़ किया है और हमारा ये look बिल्कुल क्रिएट हो चुका है। तो अब आप देखिए इसका फाइनल look.
तो अगर आपको मेरा ये video अच्छा लगे तो video को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरा video फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इनमें से कौन सा sari draping का video आपको सबसे अच्छा लगा है। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट video में। Bye bye.